Hello everyone, welcome to Buttercup food recipes. आप सभी को नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आप सभी को पता ही होगा, व्रत में हमारे पास खाने के ऑप्शंस बहुत ही डिफरेंट और लिमिटेड होते हैं और आज हम उन्हीं ऑप्शंस में से स्वादिष्ट सा व्रत का खाना तैयार करेंगे जिसका नाम है साबूदाना के पराठे या फिर यूँ कहें कि साबूदाने का चीला। चलिए शुरू करते हैं बनाना। यहाँ मैंने 1 कप साबूदाने को रात को भिगोकर रख लिया था। ये देखिए, ये फूल कर अपने साइज़ से डबल हो गया है। ये वाला कप मैंने इस्तेमाल किया था, इसकी क्वांटिटी 240 ml है। आपके पास अगर इस तरीके का कप नहीं है तो आप अपनी किचन में से कोई भी कटोरी सेट कर लें, उससे आप मेजरमेंट लेकर ओवरनाइट सोक कर सकते हैं। आप 6 से 7 घंटे तक सोक करके भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही हेल्दी नाश्ता तैयार होगा। यह मैंने बारीक कटे हुए पालक के पत्ते लिए हैं। ये देखिए, थोड़े से पत्ते लिए हैं मैंने पालक के, इन्हें मैंने धोकर अच्छे से बारीक काट लिया है। अब मैं डाल रही हूँ रोस्टेड पीनट पाउडर। ये मैं करीब 2 टेबलस्पून मैंने ऐड किया है। रोस्टेड पीनट पाउडर से हमारे नाश्ते में बहुत ही बढ़िया सा क्रंच और क्रिस्पीनेस आएगी। यहाँ मैंने 2 medium size के आलू को बॉईल करके उन्हें मैश कर लिया है, इसे मैं ऐड कर दूँगी। आलू ऐड करने की वजह से डो में बाइंडिंग आती है और डो को बॉडी मिलती है। आप आलू को उबालकर उसे कद्दूकस करके भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। यहाँ मैंने आधा टेबलस्पून यानी कि 1.5 चम्मच सेंधा नमक इस्तेमाल किया है। व्रत के लिए नाश्ता तैयार कर रहे हैं तो हम इसमें सफ़ेद वाला नॉर्मल नमक नहीं यूज़ करेंगे, सेंधा नमक यूज़ करना है। अब मैं इसमें लाल मिर्च ऐड करूँगी। हमने करीब 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है। मैंने कुटी हुई लाल मिर्च का पाउडर यूज़ किया है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी ज़ीरा पाउडर। मैंने साबुत ज़ीरे को तवे पर रोस्ट करके फिर उसे पीस कर यह पाउडर रेडी किया है। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर और खुशबू आएगी। क्योंकि हम व्रत के खाने में ज़्यादा मसाले नहीं ऐड कर सकते, इस तरीके से ज़ीरा पाउडर ऐड करना हमारे लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। बहुत अच्छी सी खुशबू और फ्लेवर आएगा। अब मैं यहाँ पर खटाई के लिए लगभग आधा नींबू निचोड़ कर ऐड कर रही हूँ। देखिए, आप देख सकते हैं। खटाई के लिए इसमें हम आमचूर पाउडर का इस्तेमाल नहीं करेंगे, नींबू के रस से खटाई ऐड करेंगे। आप चाहें तो दही यूज़ कर सकते हैं। अब सभी INGREDIENTS को आपस में अच्छे से मिला देंगे। आप देख सकते हैं मैं स्पैचुला यूज़ कर रही हूँ। अगर आप कंफर्टेबल हो तो आप अपने हाथ से भी इस तरीके से मिला सकते हैं। हाथ से मिलाने से सारे INGREDIENTS बहुत अच्छे से एक दूसरे के साथ मिल जाते हैं और एक बढ़िया सा डो तैयार हो जाता है। ये देखिए, डो हमारा लग गया है। अब हम आगे की तैयारी करते हैं। ये देखिए, यहाँ पर सबसे पहले हमने एक चकले पर इस तरीके से एक पॉलीथीन लगा देनी है।
और जो हमने नाश्ता यानी कि पराठे बनाने के लिए डो या फिर आप बैटर कह सकते हैं जो रेडी किया है, उसमें से इस तरीके से एक थोड़ा सा लेकर इसकी बॉल बना लेंगे। ये देखिए, अब हम इसको इस तरीके से पॉलीथिन पर रखकर उंगलियों की हेल्प से इस तरीके से धीरे-धीरे से आउटर की तरफ प्रेस करते हुए इसकी शेप को बड़ा कर लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल पराठे की शेप में आ गया है। इसे करना बहुत ही सिंपल है, बहुत आराम से हो जाता है। अब यहाँ पर मैंने एक पैन को ग्रीस कर लिया है। मैंने पैन को ग्रीस करने के लिए घी का इस्तेमाल किया है और अब आप देख सकते हैं मैंने पराठे को इस तरीके से इसमें प्लेस कर दिया है। बहुत इजीली पॉलीथिन से निकल जाता है। अब हम इसके ऊपर वाली साइड पर हम इस तरीके से फिर से घी की एक कोटिंग कर देंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं 4 से 5 मिनट हो गए हैं मीडियम टू हाई फ्लेम पर पकते हुए। अब हम इसे फ्लिप कर देंगे। अब हम इसकी साइड चेंज कर देंगे। एकदम हाई फ्लेम पर नहीं पकाएंगे, medium to slightly high flame पर ही पकाना है, क्योंकि इसके अंदर साबूदाना है जो कि धीरे-धीरे से पकता है। अदरवाइज़ ये हमारा पराठा या फिर चीला कह लीजिए, ये कच्चा रह जाएगा। यहाँ पर हमारे पराठे की दूसरी साइड सिकते हुए भी करीब 4 से 5 मिनट हो गए हैं। फ्लेम को मैंने मीडियम रखा हुआ है। अब हम इसे निकाल कर दूसरा पराठा इसमें प्लेस करेंगे। ये देखिए, मैंने दूसरा पराठा भी इसमें डाल दिया है। इसे भी हम इसी तरीके से बना लेंगे। 1 कप साबूदाना से आप 4 से 5 पराठे इजीली बना सकते हैं। बहुत ही इजी है इन्हें बनाना, ना ज़्यादा INGREDIENTS की ज़रूरत होती है हमें और बहुत ही सिंपल तरीके से बन जाते हैं। इन्हें उठाने में, लिफ्ट करने में भी कोई दिक्कत नहीं आती। पॉलीथिन की जगह पर आप बटर पेपर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो पॉलीथिन बहुत ही कन्वीनियंट सा ऑप्शन है। ये देखिए, बहुत ही मज़ेदार कुरकुरे और बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट हमारे चीला रेडी है। इसमें हमने आलू की स्टफिंग की है तो आप इसे पराठा भी कह सकते हैं। ये नाश्ता बाहर से एकदम क्रिस्पी है और अंदर से बिल्कुल नरम है। बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में। आप भी इसे व्रत में एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए आप बेल आइकन को ज़रूर से दबाएं। Thank you.